बीस मिनट पाँच मिनट का टाइम फ्रेम, बैंक निफ्टी का चार्ट, और आप यहाँ ध्यान से देखो चीज़ों को। इस वाली कैंडल पर आपकी एंट्री बन जाती है, ये देख लीजिए। एग्जिट भी तो होना है मार्केट से, सही एंट्री तो आपको मिल गई, सही एग्जिट, सही टाइम पे एग्जिट कब करोगे? इस कैंडल पर अपन एग्जिट होंगे। इस कैंडल पर अपन ने एंट्री बनाई है, ग्रीन कैंडल पर ही अपन ने एंट्री बनाई, ग्रीन कैंडल पर ही अपन एग्जिट हुए, ठीक है। इस क्लोजिंग पर अपन एग्जिट हो जाएंगे। अपने को इस कैंडल पर एंट्री मिल गई, ठीक है। मिला है one is to six, one is to six मिला है। अपन ने क्या डिस्कस किया, one is to two, one is to three, पिछले तीन महीने से ऐसे ही चल रही। जैसे ही गाइज इस वीडियो में अपन जो strategy डिस्कस करेंगे उसको देखकर आपकी आंखें फटी रह जाएंगी। पेड strategy है, फ्री में आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं, इसलिए कॉपी और पेन लेकर बैठिए। जो चीज़ें बताऊंगा नोट कर लेना, दो पार्ट में ये वीडियो आएगी। आज आप समझ लीजिए चार्ट पर अच्छे से सारी चीज़ें, उसके बाद दूसरा पार्ट लाइव आएगा, लाइव ट्रेड करके दिखाएंगे। लेकिन लाइव में फिर आपके सवाल मन में ना रह जाएं, इसलिए जो जो पॉइंट हमने नोट करके रखे हुए हैं, ठीक है, पेड strategy है, जो चीज़ें बता रहा हूँ ध्यान से नोट कर लो, और अपन देखेंगे इसकी एक्यूरेसी कितनी अच्छी आप निकाल पाओगे। 90% एक्यूरेसी जो नया ट्रेडर होगा ना, जिसने एक हफ्ता पहले शुरुआत की होगी, वो भी निकाल सकता है इससे। इतनी Simple, इतनी easy strategy है। गाइस क्या होता है मार्केट में, देखो जब आप लोग आते हो ना चार्ट पर चल के समझ, अभी समझेंगे बात। ये देखिए, जब भी आप एंट्री लेते हो आपने देखा है कि आपके अपोजिट मार्केट चलती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि चार्ट पर कहाँ देखते हो आप, आप या तो ऑप्शन चेन देखोगे, और ऑप्शन चेन का डाटा आपके हाथ में है क्या? आपको लगता है आप एनएससी की वेबसाइट पे चले गए, ऑप्शन चेन का डाटा देख लिया आपने, पीसीआर वैल्यू देख ली, पुट कॉल रेशो देख लिया, ओपन इंटरेस्ट देख लिया, आपको लगता है वाह मेरे को तो एनालाइज करना आ गया, एनालिसिस सीख गया। लेकिन वो डाटा आपको दिखाया जाता है। तो जो चीज़ें बड़े प्लेयर्स आपको दिखा रहे हैं उसको देखकर आप ट्रेड करोगे तो फिर उन्हीं के मुताबिक चलोगे ना, वो एक सेकंड नहीं लगेगा आपका एसएल हिट कर देंगे, समझे? तो वो आपको चीज़ें दिखाई जाती हैं। तो कैसे बचना है उनके दिखावे के जाल से, वो जो ट्रैप बिछाते हैं वो फंसाते हैं, उससे कैसे बचना है, वो सब कुछ इस strategy में अपन देखेंगे। गजब की strategy है, आप देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे। और दो पार्ट में वीडियो आएगी तो ध्यान से देखना। चार्ट देखते हो, चार्ट आपको दिखाया जाता है, ओपन इंटरेस्ट आप देखते हो वो आपको दिखाया जाता है, डाटा आप देखते हो, एनालाइज करते हो, डाटा आपको दिखाया जाता है। तो जो चीज़ें दिखाई जाती हैं उसमें ट्रैप करके फंसाना बहुत आसान है, बहुत इजीली वो फंसा सकते हैं, ठीक है। तो वो फंसा लेते हैं। तो आपको क्या करना है, चलिए चार्ट पर समझते हैं और सारी चीज़ें अपन देखते हैं। देखो कैसे फंसाते हैं वो ट्रैप में, कैसे आपको बचना है, कैसे एग्जैक्ट पॉइंट पे आपको एंट्री मिलेगी। एग्जैक्ट पहली कैंडल पर आपको एंट्री मिल जाएगी अगर मार्केट वहां से बुलिश होने वाली है।
पहली कैंडल पर सब कुछ अपन चार्ट पर समझेंगे। पहली कैंडल पर आपको एंट्री मिलेगी, एग्जैक्ट परफेक्ट पॉइंट पर एंट्री, परफेक्ट पॉइंट पर आपकी एग्जिट। अब आप कहेंगे ये strategy ऐसी कैसी हो सकती है, ऐसी होती तो हर कोई पैसा बना लेता। बनाओगे आप भी अब पैसा बना पाओगे, लेकिन अगर इस चीज को अच्छे से समझ लोगे, सीख लोगे, टाइम टू टाइम इस पे अपडेट हम करते रहेंगे, ठीक है। आपको देखिए strategy टाइम के साथ चेंज करते रहना चाहिए, ऐसी strategy नहीं कि बना दी तो वो बन गई, ठीक है। अभी तक चल रही है, पिछले तीन महीने से इसको हम ट्रेड कर रहे हैं, ये अच्छे का अच्छे से काम कर रही है, लेकिन अगर कोई चेंज हुआ तो आपको बता देंगे। तो उसके लिए आप अपडेट रहना, चैनल के साथ जुड़े रहना, जो भी वीडियो अपलोड करते हैं उसको देखते रहोगे तभी हमारी वीडियो आप तक पहुंच पाएगी। नहीं देखोगे जो वीडियो अपलोड करेंगे तो फिर आप तक वीडियो नहीं पहुंचेगी, इसलिए चैनल पर अपडेट रहना, बने रहना, ठीक है। एक दो दिन बाद देख लिया करना। तो चलिए देखते हैं, चार्ट पर समझते हैं। देखो बिल्कुल Simple strategy है। यहाँ पर गाइस देखो आपको क्या करना है, सारी चीज़ें फ्री में अपन यूज़ करेंगे, ठीक है। देखो आपको क्या करना है, जैसे यहाँ पर बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन कर लेते हैं, इसको यहाँ से थीम चेंज कर दूँ पहले, ठीक है। यहाँ से थीम चेंज कर देता हूँ इसकी, और यहाँ पर देखो डार्क मोड यहाँ से हटा दिया। हटाने के बाद बिल्कुल अब ध्यान से समझते चलो, सारी चीज़ें अपन देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर लिख दिया बैंक निफ्टी, निफ्टी बैंक लिख दिया। निफ्टी बैंक लिखने के बाद गाइज यहाँ पर देखो ये आपके सामने चार्ट आ गया है। चार्ट यहाँ पर थोड़ा जूम कर दे ताकि आपको क्लियर कट चीज़ें दिखती रहें, ठीक है। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए आपको क्या दिख रहा है। आपको यहाँ पर अभी देखोगे कि कैसे ट्रैप में आपको फंसाया जाता है। सबसे पहले क्या करते हैं, बहुत लोग जो एनालाइज करते हैं वो एनएससी की वेबसाइट पर चले जाते हैं। यहाँ पर ऑप्शन चेन, ठीक है। यहाँ पर देखिए जैसे ये एनएससी की वेबसाइट है, ठीक है। यहाँ पर आपको ऑप्शन डाटा दिखता है। ऑप्शन डाटा में आपको सीखने को क्या मिलता है, जो आप देखते हो आपको कोर्स में, बड़े-बड़े लोगों के कोर्स में, महंगे-महंगे कोर्स में आपको चीज़ें सिखाई जाती हैं। ये यहाँ पर डाटा आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर पुट कॉल रेशो देख लो, ये देख लो, फलाना ढिमकाना देख लो। <clears throat> यहाँ पर देखो आपको क्या दिख रहा है, ये देखिए पुट का ओआई कितना है, ओपन इंटरेस्ट चौबीस लाख इकहत्तर हज़ार छः सौ बयालीस और कॉल का ओपन इंटरेस्ट तेईस लाख सत्तर हज़ार एक सौ अट्ठावन। तो अब इसका मतलब क्या है, इसका Simple मतलब है यहाँ पुट का ओपन इंटरेस्ट 24 लाख है, तो पुट ज़्यादा बेचा हुआ है, अगर पुट की राइटिंग ज़्यादा हुई है तो इसका मतलब है कि मार्केट अप साइड जाएगी, अप ट्रेंड में रहेगी, ठीक है। तभी आप तभी पुट बेचते हैं पुट राइटर, ठीक है। और यहाँ पर देखो 23 लाख है, ठीक है, कॉल का ओपन इंटरेस्ट। अब देखिए यहाँ पर कैसे ट्रैप होता है। अब ये डाटा देखकर अगर आप ट्रेड करोगे तो ये डाटा आपके हाथ में थोड़ी है, ये तो बड़े प्लेयर डाटा दिखा रहे हैं और आप ये डाटा देख रहे हो तो फिर ट्रैप हो जाओगे ना। और हर कोई ट्रैप होता है, कैसे बचना है वो सब कुछ अपन समझेंगे, ठीक है। और यहाँ पर पीसीआर वैल्यू निकाल लेते हैं यहाँ से इसको डिवाइड करके, तो सारी चीज़ें अपन देखेंगे। देखो क्या करना है आपको, बिल्कुल Simple strategy है। आपको एक वेबसाइट गाइज ओपन करनी है, ठीक है, और यहाँ पर लिखना है ट्रेडिंग, ठीक है, ट्रेडिंग ट्रिक, ट्रेडिंग ट्रिक की वेबसाइट आपको ओपन कर लेनी है, ठीक है। और जैसे ही इसको ओपन करोगे तो यहाँ पर ट्रेडिंग टिक, सॉरी ट्रेडिंग टिक की वेबसाइट आपको ओपन करनी है और इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही क्लिक करोगे तो ये वाली वेबसाइट आपके सामने खुलकर आती है। अब ये यहाँ पर देखो इस तरीके से आई, यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो गाइज ये इस तरह की वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। अब यहाँ पर आपको देखो बहुत सारी चीज़ें आपको दिख रही हैं, ठीक है। अब जादू देखना, यहाँ से कमाल देखोगे आप स्ट्रेटजी का, दो पार्ट में आएगी वीडियो, पहले ही बता दिया है, ठीक है। यहाँ पर देखो ये है ट्रेडिंग ओआई स्ट्राइक, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है लाइव मार्केट में, ठीक है। लाइव में आप सीखोगे सारी चीज़ें, ध्यान से देखो। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आता है। तो फिर यहाँ पर गाइज आप देखिए यहाँ पर ऑप्शन लिखा हुआ है, ऑप्शंस, ठीक है। तो यहाँ पर आपको गाइज ऑप्शंस लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपको कॉल वर्सेस पुट ओआई इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर आप क्लिक करते हो तो इस तरह का चार्ट आपके सामने आ जाता है। वह उसके बाद आप यहाँ आ जाइए वेबसाइट पर, और वेबसाइट पर आने के बाद गाइज यहाँ आप देखो मार्केट यहाँ चल रही है छियालीस हज़ार पर, ठीक है, छियालीस हज़ार एक सौ तैंतीस। तो छियालीस हज़ार के पास में आप यहाँ से अपन क्या करेंगे, पाँच सौ, यहाँ पर देखिए पाँच सौ पॉइंट प्लस और पाँच सौ पॉइंट डाउन अपन यहाँ पर एक वैल्यू पुट करेंगे यहाँ इस वाली वेबसाइट पर, ठीक है। यहाँ पर आपको रेंज स्टार्ट है, तो यहाँ पर देखिए जो अपन ने डिस्कस किया है अप साइड का और डाउन साइड का, तो डाउन साइड से अपन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ से अपन स्टार्ट करेंगे छियालीस पैंतालीस हज़ार पाँच सौ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, और छियालीस हज़ार पाँच सौ तक का यहाँ पर अपन, अपन वैल्यू भरेंगे। अब यहाँ पर देखिए पैंतालीस हज़ार पाँच सौ, पैंतालीस पाँच सौ, यहाँ पर देखिए ये भर दिया अपन ने, और यहाँ पर देखिए रेंज एंड है छियालीस हज़ार पाँच सौ पर, छियालीस पाँच सौ गाइज यहाँ पर देखिए छियालीस तीन सौ, और ये देखिए ये रहा छियालीस पाँच सौ, ये हज़ार पॉइंट यहाँ पर हमने भर दिया, फिल्टर कर लिया हमने, ठीक है। बहुत इजी और सिंपल चीज़, यहाँ पर ध्यान से देखिए छियालीस हज़ार पैंतालीस, सॉरी ये गलत भरा हुआ है, पैंतालीस पाँच सौ भरना है यहाँ, ठीक है। पैंतालीस पाँच सौ से एक हज़ार की अपन पुट करेंगे वैल्यू, पैंतालीस, पैंतालीस हज़ार दो सौ, पैंतालीस हज़ार पाँच सौ, ये लीजिए पैंतालीस हज़ार पाँच सौ से छियालीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखो, आप एनएसई की वेबसाइट पर देख रहे हो, ये डाटा आपको दिखाया जा रहा है कि पुट की वैल्यू 24 लाख है, यानी मार्केट जो है अप ट्रेंड में है। लेकिन आप यहाँ पर देखो, अगर अपनी वेबसाइट पर यहाँ पर आकर देखोगे तो यहाँ पर देखो पुट की वैल्यू कम है, कॉल की वैल्यू ज़्यादा है, यानी मार्केट डाउन ट्रेंड में है, ठीक है। तो ये वाला डाटा आप यहाँ से, आपको मतलब नहीं है, ये मत देखना, यहाँ से लोगों को ट्रैप किया जाता है, ठीक है। देखो अब यहाँ पर पुट की वैल्यू ज़्यादा है, अब यहाँ से देखकर जो लोग एनएसई की वेबसाइट पर यहाँ पर देखकर ट्रेड करेंगे वो ट्रैप हो जाएंगे, सीधी सी बात है, क्योंकि यहाँ पर देखोगे आप पुट की वैल्यू यहाँ पर कम है, ठीक है, ओपन इंटरेस्ट। अब देखो क्या करना है आपको, यहाँ पर आप, अपन ने वैल्यू पुट कर दी। दूसरी चीज आप देखिए यहाँ पर ओआई पर टच करोगे और यहाँ पुट कॉल रेशो इस पर क्लिक करोगे, ये नोट कर लो, लिख लो, नोट कर लो ये वाला पॉइंट, ठीक है। ये <clears throat> ये वाला पॉइंट आप नोट कर लो। अब पुट कॉल रेशो गाइज यहाँ पर नोट आपको करना है, लिखना है। यहाँ पर देखो इस तरीके से चलोगे तो यहाँ पर देखो आपको दिख रहा है एक पॉइंट बत्तीस, ध्यान से देखना, ठीक है। और यहाँ पर देखो एक पॉइंट जीरो नाइन, इस तरीके से चीज़ें आपको यहाँ पर पुट कॉल रेशो दिख रही है। पीसीआर लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर आपको दिख रहा है पीसीआर लिखा हुआ। पीसीआर की वैल्यू यहाँ साथ साथ लाइव मार्केट में चलती रहती है, ठीक है, अलग अलग टाइम पर तुरंत चेंज होती रहती है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। पीसीआर वैल्यू को, पीसीआर वैल्यू आप नोट कर लीजिएगा इस, बिल्कुल सिंपल। अगर तो पीसीआर वैल्यू 0.75, ठीक है, 0.75 के नीचे है, 75 से 78, 0.75 से 0.78 इसके नीचे है अगर, तो आपको पुट की एंट्री प्लान करनी है, पुट की एंट्री लेनी है। और अगर पीसीआर वैल्यू 1 के प्लस है, 1.02, 1 पॉइंट कुछ भी है, 1 के प्लस है, तो आप कॉल की एंट्री प्लान करोगे। अगर 1 प्लस है तो आपकी मार्केट बुलिश है, अगर, अ, 0.78 से नीचे है तो आपको बेरिश मार्केट है, आपकी मार्केट बेरिश है और पुट की एंट्री ढूंढनी है, ठीक है। इतना तो सिंपल है, ये आपको वो चीज़ें बता दी जिससे मार्केट में ट्रैप किया जाता है, तो आप ट्रैप से कैसे बच सकते हो, लोगों को फंसाया जाता है, तो आपको यहाँ नहीं यहाँ चीज़ें चेक करनी है। नोट उम्मीद है आपने कर लिया होगा, लिख लिया होगा। अब देखो यहाँ पर क्या करना है, कैसे एंट्री एग्जिट कब करना है, एंट्री परफेक्ट कैसे मिलेगी, क्योंकि गाइस सबसे ज़रूरी अपन की होती है एंट्री। अगर आपकी एंट्री सही है ना मार्केट में, सही टाइम पे आप एंट्री ले गए, ठीक है, बड़े प्लेयर्स के साथ में आपको एंट्री मिलेगी, बड़े प्लेयर्स के साथ में एंट्री अगर आप ले गए तो आप मार्केट से पैसा बना लोगे, और एग्जैक्ट पॉइंट पे आपको एंट्री, एग्जैक्ट पॉइंट पे एग्जिट आपको मिलेगी। अब देखिए एंट्री कैसे लेनी है वो ध्यान से समझिए। क्या करना है यहाँ आपको, यहाँ पर देखिए फिर से आपको ओ आई चेंज पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओ आई चेंज पर क्लिक करोगे तो ध्यान से देखना, अब यहाँ पर आपको दो लाइन दिख रही है गाइस, ठीक है। एक लाइन ये नीली कलर में दिख रही है आपको, इस कलर में, ये आपकी कॉल की है, ठीक है, कॉल का ओ आई चेंज है, और रेड कलर में जो दिख रहा है आपका ये पुट का ओ आई चेंज है, ठीक है। यहाँ आप देख लो, यहाँ से पहचान सकते हो, यहाँ से, ठीक है। तो जब भी आपका ये नीले वाली लाइन, सिंपल समझ लीजिए, नीले वाली लाइन रेड वाली लाइन को क्रॉस करेगी नीचे से अप साइड की तरफ, तब आपको कॉल की एंट्री बना लेनी है। आप ऑप्शन बाइंग करते हो तो कॉल की एंट्री बना लेनी है। अब ध्यान से देखिए यहाँ पर कितने बजे यहाँ पर अपन की एंट्री बनती है। यहाँ पर देखो क्रॉस हुआ है, इस वाले पॉइंट पर यहाँ पर क्रॉस हुआ है, ठीक है। अब यहाँ चेक करेंगे कितने बजे अपन को एंट्री मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर गाइस देखिए बारह बज के तीस मिनट पर क्रॉस हुआ है, बारह बज के तीस मिनट पर। अब बारह तीस की कैंडल पर अपन चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट पर और अपन एंट्री यहाँ देखते हैं कितने बजे की है।
गाइज ये मार्केट देखिए, ये 21 जुलाई की मार्केट है, ठीक है। और यहाँ पर देखो बारह बज के कितना, पच्चीस और तीस, बारह बज के तीस मिनट पर आपकी ये रही कैंडल, ठीक है। अगर आप थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान से देखो, बारह बज के तीस मिनट, यहाँ पर देखो ये ये वाला पॉइंट है ना बारह तीस। अब बारह तीस पर यहाँ पर देखो आपकी कैंडल ये वाली है, टाइम देख लो नीचे 21 जुलाई बारह बज के तीस मिनट, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम, बैंक निफ्टी का चार्ट, और आप यहाँ ध्यान से देखो चीज़ों को। बारह बज के तीस मिनट ये ग्रीन कैंडल है और आपको पहली कैंडल पर यहाँ पर गाइज एंट्री मिल जाती है। ध्यान से देखो, अब आप कहोगे कि ये एंट्री हमें मिल गई, अब एंट्री आपकी परफेक्ट बनी या नहीं बताओ। इस वाली कैंडल पर आपकी एंट्री बन जाती है, ये देख लीजिए। अगर इसको कैंडलस्टिक में देखें तो कैंडलस्टिक में ये आपको जो कैंडल मिलेगी ये बुलिश हरामी कैंडल है, ठीक है, या इसको आप ट्वीजर टॉप ट्वीजर बॉटम भी कैलकुलेट कर सकते हो, लेकिन आपको उससे कोई मतलब नहीं है। आपने यहां पर देखा कि बारह बज के तीस मिनट पर क्रॉस ओवर हुआ, बारह बज के लाइव मार्केट में चलेगा ये सब कुछ, ठीक है। लाइव में अपन इसको करेंगे, दो पार्ट में वीडियो आएगी, लेकिन लाइव कब करेंगे? लाइव आपके सामने तब आएंगे अगर इस वीडियो को आप वन थाउजेंड लाइक करोगे। एक हज़ार लाइक कीजिए आज से कल तक, और जिस जैसे ही एक हज़ार लाइक आप कल तक कंप्लीट करवा देते हो ना, आपका कल से ही इसको आप आपको लाइव ट्रेड करके दिखाएंगे। आप खुद टेस्ट करोगे तो भी यहाँ पर देखो बारह बज के तीस मिनट पर आपकी एंट्री गाइस इस कैंडल पर बन गई। उसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हो मार्केट अपसाइड गई है। अब यहाँ पर आप एग्जिट कहाँ करोगे? एग्जिट भी तो होना है मार्केट से। सही एंट्री तो आपको मिल गई, अब सही एंट्री मिलने के बाद गाइस सही एग्जिट, सही टाइम पे एग्जिट कब करोगे, ठीक है, तो वो देखते हैं। एग्जिट करने की कंडीशन समझ लो। अब ये आपको दिख रहा है कि पहली कैंडल पर, अब यहां इस तरीके की एंट्री आपको कोई नहीं देख सकता ना, तो आपको ये एंट्री आपको इंडिकेटर सही टाइम पे दे पाएगा, इंडिकेटर भी कहीं यहां बताएगा। जो ब्रेकआउट ट्रेड करते होंगे वो यहां कहीं एंट्री लेते हैं, ठीक है, यहां कहीं ट्रेड लेंगे। जो पैटर्न ट्रेड करते हैं उनकी एंट्री भी यहाँ पर यहीं पर बनेगी, ठीक है, वो एंट्री यहाँ लेंगे, लेकिन आपकी एंट्री यहाँ पहली कैंडल पर आपकी एंट्री बन चुकी है, अपन की एंट्री यहाँ बन जाएगी। देखो ध्यान से समझना चीज़ों को, आपको फ्री में जो चीज़ बता रहा हूँ ना, ये चीज़ आपको कहीं मिलेगी नहीं जल्दी, इस चीज़ को ध्यान रखिए। तो अब यहाँ पर देखो, उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर एग्जिट होने के लिए गाइज यहाँ फिर से आएंगे आप, और आपकी यहाँ पर एंट्री बन चुकी है। और यहाँ पर गाइज एक लाइन आपको इस तरीके से दिख रही है, ये डॉट डॉट वाली लाइन, ये वाली लाइन आप देख रहे हो, ठीक है, ये वाली लाइन। तो ये डॉट डॉट की लाइन है जो गाइज, ये वाली जो आपको लाइन दिख रही है, ये जब लाइव मार्केट चलेगी तो ये भी मूव करती रहती है साथ में, ठीक है। ये बैंक निफ्टी के चार्ट की लाइन है, यहाँ पर जो अपन चार्ट देख रहे हैं ये है, ठीक है, बैंक निफ्टी की लाइन है ये। तो ये वाली लाइन गाइज जो है, ठीक है, ये वाली लाइन, ये लाइन इस तरीके से चल रही होगी, और जब ये लाइन इस वाली लाइन को, नीली लाइन को क्रॉस करे, ठीक है, जैसे ही क्रॉस करती है वहां पर आपको एग्जिट हो जाना है। तो यहां पर देखो कब क्रॉस किया यहां पर इसने, ठीक है, एग्जैक्ट देखा जाए तो यहाँ पर गाइस एक बज के पैंतीस मिनट पर ये यहाँ पर क्रॉस करती है। ठीक है, ये कॉल वाली जो नीली वाली लाइन है इसको ये डॉट डॉट लाइन एक बज के पैंतीस मिनट पर क्रॉस करती है। अब यहाँ पर आ जाते हैं अपन चार्ट पर, एक बज के पैंतीस मिनट की कैंडल अपन देखेंगे, उस कैंडल पर हमें एग्जिट होना है। ठीक है, यहाँ पर देखो एक बज के पैंतीस मिनट की कैंडल गाइज ये वाली ग्रीन कैंडल है। अब आप यहाँ पर देखिए ध्यान से, थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ, ध्यान से देखो। जिसने वीडियो कंप्लीट देखी होगी ना और चीज़ों को अच्छे से समझा और अभी जो रूल्स डिस्कस करेंगे उसको लिख लिया, उसका तो समझ लीजिए मार्केट में ट्रेड करने का सारा का सारा सिस्टम ही चेंज हो जाएगा। इस कैंडल पर अपन एग्जिट होंगे, इस कैंडल पर अपन ने एंट्री बनाई है। अब आप देखिए यहाँ से ग्रीन कैंडल पर ही अपन ने एंट्री बनाई, ग्रीन कैंडल पर ही अपन एग्जिट हुए। ठीक है, इस वाली कैंडल पर ये कंप्लीट एक पैंतीस पर हो जाएगी। जैसे ही ये कंप्लीट होती है यहाँ पर क्लोजिंग देती है, इस क्लोजिंग पर अपन एग्जिट हो जाएंगे। समझ गए आप? तो बिल्कुल सिंपल देखिए। अब यहाँ पर और क्या चाहिए बताओ, इससे बेहतर strategy अगर कोई है तो बताओ कमेंट में, इससे बेहतर strategy. अब इसमें देखो दो पार्ट में है ये, आप कॉल की एंट्री देख रहे हो, अभी पुट की एंट्री देखेंगे। यहां से अपन की एंट्री बनती है और यहां तक देखो इसकी क्लोजिंग पर अपन बाहर होते हैं 278 पॉइंट। ठीक है, 250 पॉइंट मान लीजिए, 250 पॉइंट आपको मिल गए तो क्या दिक्कत है। पेड strategy आपको फ्री में प्रोवाइड करवा दी है। अब देखो क्या करना है, कॉल की एंट्री अपन ने देख ली, पुट की एंट्री भी देखेंगे। यहां पर देख लो इस तरीके से यहां पर आप कॉल की एंट्री देख चुके हैं। ठीक है, आपको एक एक ट्रेड मिल चुका। पुट की एंट्री कैसे बनानी है, पुट की एंट्री के लिए गाइज आपको यहां पर फिर से आना है इस वाली वेबसाइट पर, और इस वेबसाइट पर देखो लाइव मार्केट में आपको क्या करना है। बहुत सिंपल, बहुत इजी strategy है। ठीक है, पुट की एंट्री के लिए गाइज यहां पर आपको ये वाली जो लाइन दिख रही है ना, ये डॉट डॉट वाली लाइन, ये लाइन इस तरीके से क्रॉस करेगी और इसके बीच में चली जाएगी। जब इसके बीच में जाएगी तब आपको अलर्ट हो जाना है। ठीक है, अब यहां पर देखिए इस रेड लाइन के और नीली लाइन के बीच में है तो यहां पर अलर्ट हो गए। अलर्ट होने का मतलब जैसे ही यहां पर एग्जिट हुए ना, फिर हम अलर्ट हो गए, पुट की एंट्री प्लान करेंगे। पुट की एंट्री के लिए गाइस सबसे बेहतर एंट्री होती है कि ये वाली लाइन यहां पर टच करे इसको। अगर इसको बीच में टच करती है तो यहां पर पुट की एंट्री बढ़िया मिलती है, नहीं टच करती तो यहां से अप साइड मूव बना के और यहां से डाउन की तरफ चलती है, अपन पुट की एंट्री बना लेंगे। ठीक है, अब यहां पर पुट की एंट्री गाइस देखते हैं, ये, ये देख लीजिए एक बजकर पचास मिनट पर अपन की पुट की एंट्री बनती है। ठीक है, एक पचास पर अपन यहाँ पर आते हैं और यहाँ बैंक निफ्टी के चार्ट पर देखिए एक बज के पचास मिनट की कैंडल कौन सी है, ये वाली है। यहाँ पर देखिए इस वाली कैंडल पर अपन की एंट्री बन जाती है।
ठीक है, इस वाली कैंडल पर अपन की एंट्री बनती है और यहाँ से आप देख रहे हो वन वे कितना अच्छा प्रॉफिट मिला है। एग्जिट कब करना है, यहाँ पर देखिए पुट की एंट्री आपको सही एंट्री मिल गई, ठीक है। अब पुट की अगर सही एंट्री आपने बना ली है, क्योंकि एंट्री गाइस बार बार कह रहे हैं सबसे ज़रूरी है मार्केट में एंट्री। perfect entry जब तक आप मार्केट में नहीं बना पाओगे तब तक आप पैसा नहीं बना सकते, ठीक है। इसलिए perfect entry पर प्रैक्टिस कीजिए। Perfect entry जिस दिन आप मार्केट में बनाना सीख गए, इस strategy को अगर सीख लिया तो perfect entry अपने आप बनने लग जाएगी, उसकी आपको टेंशन ही नहीं लेनी, ठीक है। तो perfect entry अगर आपकी बन गई ना तो मार्केट आपके फेवर में चलेगी। आप देखते हो क्या होता है, जब आप एंट्री जैसे ही एंट्री लेते हो, यहाँ से क्या होता है, मार्केट यहाँ से देखिए गिर रही है। अब यहाँ पर लोग जैसे ही एंट्री लेते हैं मार्केट अपोजिट हो जाती है। यहाँ पर पहुंची, यहाँ पर देखिए अपसाइड चली गई, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे ही एंट्री लेते हैं कॉल की पुट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको चीज़ों को समझना है, एंट्री आपकी सबसे परफेक्ट होनी चाहिए। अपने को इस कैंडल पर एंट्री मिल गई, ठीक है, और यहाँ से आप देख रहे हो वन वे अपने को प्रॉफिट मिला है, ठीक, आपने देख लिया। अब यहाँ पर गाइज एक और देख लीजिए, सबसे perfect entry हमने बताई कि इस रेड लाइन पर जब ये वाली लाइन क्रॉस यहाँ टच करे तब, तो टच यहाँ पर देखिए यहाँ पर करती है, यहाँ पर नौ बज के पचपन मिनट पर, ठीक है। और यहाँ पर गाइज देखते हैं, यहाँ पर देखिए नौ बज के पैंतीस मिनट पर दो बार टच किया है, दो बार यहाँ पर अपन देख लेते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा कम कर दें और यहाँ पर देखिए नौ बज के पैंतीस मिनट पर गाइज यहाँ पर देखिए नौ बज के, देखिए ये नौ हो गया पचपन और ये देखिए नौ बज के पैंतीस। अभी इस वाली कैंडल पर और ये नौ पचपन दो बार टच किया है, यहाँ से अपन की पुट की एंट्री बनती है, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक तो इस वाली कैंडल पर अपन को पुट की एंट्री मिली है, दूसरा इस कैंडल पर। और अगर अपन इस पर एंट्री बनाते हैं तो भी, या इस पर एंट्री बनाते हैं तो भी ये वाला प्रॉफिट यहाँ आप देख रहे हो आपको मिला है, ठीक है। और इसमें स्टॉप लॉस जाने का तो चांस ही नहीं है। ऐसी strategy आपको बता रहा हूं कि स्टॉप लॉस जाने का चांस ही नहीं है, ठीक है। तो आप चीज़ों को समझ गए होंगे, उम्मीद है, ठीक है। बहुत Simple strategy अपन ने डिस्कस की है, ठीक है। एग्जिट कब करना है, की एंट्री में एग्जिट कब करोगे गाइज, यहाँ पर पुट की एंट्री में एग्जिट करने के लिए, जैसे यहाँ पर देखिए यहाँ तक मार्केट आई है, पुट की एंट्री में जहां भी आप एग्जिट करते हो तो वन इस टू टू का आप टारगेट लेकर, ठीक है, वन इस टू टू का टारगेट या थ्री का टारगेट आप बुक करके और एग्जिट कर जाओगे। यहाँ पर देखते हैं अपन को कितनी एंट्री मिली है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अगर इसमें अपडेट आप चाहते हो, इसको लाइव ट्रेड चाहते हो, तो इसको वीडियो को एक हज़ार लाइक पहुंचाइए। एक पचास वाली कैंडल पर अपन की एंट्री बनती है। मान लीजिए ये कैंडल कंप्लीट हो जाती है, उसके बाद अपन इस कैंडल पर एंट्री बनाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर एंट्री बनाने के बाद गाइज इसको यहाँ से शॉर्ट एंट्री लगाकर दिखाते हैं, ठीक है। बिल्कुल Simple strategy समझिए, शॉर्ट पोजीशन और इस पर एंट्री बनी अपनी। और यहाँ एंट्री बनाने के बाद में गाइज यहाँ पर देखो ये वाला पॉइंट अपना स्टॉप लॉस है, ठीक है, ये तो आपको मार्केट में दिखेगा ही। और यहाँ से देखो वन इस टू, यहाँ पर देखो गाइज अपन को मिला है one is to six, one is to six मिला है। अपन ने क्या डिस्कस किया, one is to two, one is to three book करके आप एग्जिट हो जाओगे।
ठीक है, तो सारी चीज़ें आपको बता दी, यहाँ पर पुट की एंट्री बता दी, कॉल की एंट्री बता दी। इसकी प्रैक्टिस आप कीजिए लाइव मार्केट में, कल से प्रैक्टिस कीजिए, इसको ऑब्जर्व कीजिए, पेपर ट्रेड कीजिए, लर्न कीजिए। और इस वीडियो को अगर 1000 लाइक कर देते हो आप, तो आपके साथ में लाइव मार्केट में इसको प्रैक्टिस करके आपको दिखाएंगे। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, इसमें चेंज अपडेट करता रहता हूँ, पिछले 3 महीने से ऐसे ही चल रही, जैसे ही कोई अपडेट आया आपको अपडेट कर देंगे। लेकिन अपडेट रहने के लिए आपको चैनल पर बार बार वीडियो जो अपलोड करते हैं देखना पड़ेगा। आप एल्गोरिदम को समझिए। देखिए यूट्यूब के बारे में टेक्निकल आपको अगर नहीं पता तो आपको बता देता हूँ कि अगर आप किसी की वीडियो 2-3 दिन लगातार देखते हो ना, तो उसकी वीडियो आपको सजेस्ट होने लग जाती है। अगर आप 2-3 दिन लगातार नहीं देखते तो आप, उसकी वीडियो सजेस्ट नहीं होती है। ठीक है, अब वो नोटिफिकेशन वाला काम गया, उस, उसका फोकस मत कीजिए। ठीक है, तो आप सजेशन पर काम होता है, ब्राउज फीचर पर काम होता है। तो इस तरीके से एल्गोरिदम अलग तरीके से काम करता है। आप सिंपल समझिए कि आपको चैनल पर अपडेट रहना है। अपडेट रहने के लिए जो वीडियो अपलोड करता हूँ उसको देखते रहना है। जैसे ही कोई चेंज आता है, मान लीजिए परसों चेंज आ गया, नरसों आ गया, अगले हफ्ते आ गया, तो आपको अपडेट कर दिया जाएगा। आप सारी चीज़ें देखोगे मार्केट में, अपडेट होते रहोगे। ये स्ट्रेटजी गाइज फ्री में आपको प्रोवाइड करवाई है, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सीखते रहिए, पैसा कमाते रहिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।